हेलो फ्रेंड्स कैसे हैं सब लोग जैसे के फ्रेंड्स हर बार हम आपके लिए कुछ ना कुछ एक नएा सेलुशन लेकर आते हैं फोन फिक्स हैदराबाद के दोनों चैनल्स पर काफी सारे वीडियो सा रहे हैं जिसमें आपको बहुत कुछ सेलुशन मिलने वाला है ऐसा ही आज एक हम लेटेस्ट है हमारे पास रेड्मी नोट 11 प्रो का जो के एक 5G हैंड्स है जैसा कि यहां पर देख सकते हैं यह हैंड्स है यह हमारे पास है अभी एड़ कंडिशन में है और इसमें आपको बहुत कुछ सीखने मिलने वाला है जैसा अभी तक आपने डबल पावर में देखा था के बीओ बी का सप्ला 735 लगकर है और दूसरा जो पावर है PMR करके एक है जो के 735A तो दो पावर इसी इसमें है अगर आपके पास इस तरह का कोई हैंड़ सट आता है तो इसका तो देखेंगे डागरम तो आपके पास होगा नहीं नोट 11 प्रो 5G अगर आप देखेंगे तो डागरम नहीं है इस हमने पूरा डाटाशीट बनाया है यह इस्टुडेंट्स के लिए आपको भी अभी मिल जाएगा इस वीडियो में तो कितने बॉल है क्या है सब कुछ हमने बताया है इसमें पूरे 48 बॉल इसमें है तो फ्रेंट्स होता क्या है कि डब डाइगरम नहीं होता है आपके पास आपको डाटाशीट बनाने नहीं आता है तो फिर आप उसमें क्या चेक करेंगे कहां पे ग्रॉंड आ रहा है कहां पे इसकी कौन सी सप्लाई आ रहा है तो 48 गोले तो है इसके अंदर लेकिन एक नंबर से 48 नंबर तक एक एक पिन को आपको चेक करना होता है तो कहां पे ग् यसे, इस IC में आपका वावर 10 का भी एता है जो के आपने वावर 10 को हमने पहले भी बताया था आपको लग्हाने होती है वहाँ से वावर 10 का सपřाइ पॉसरी पॉवर में जाती है पॉसके बाद एक बाद दूसरी आइशी को भी ये बता दे कि मेरा जो काम है वो हो चुका है इसका जो सारा voltages है बनने के बाद वो अपनी fault 10 के supply दूसरी AC को देता है तो यहाँ पे friends इसमें दो power तो लेकिन VOB का coil नहीं है VOB की supply नहीं है यहाँ पे तो इसमें क्या concept रहने वाला है क्योंकि 5G handset है आपने अभी तक चेक नहीं किया होगा हमने इस पे अलड़ी एक वीडियो दाला है डबल बैटरी पे चोटा सा solution दिया था बड़ यह handset जो आया हमारे पार dead phone में dead condition में तो सबसे पहले हमने उसको dead को हमने repair किया उसके बाद डबल बैटरी इसमें एक बैटरी तो सबसे पहले हमने कूल टेस्टिंग करेंगे कि क्या स्विचिंग ले रहा है तो यह सबसे पूरा वीडियो देखिए बहुत कुछ आपको इसमें सिखने मिलने वाला है क्योंकि दो पावर है दोनों पावर का हमने बूट सिक्वंस बताया है कि पूरे चारे जितने बगवल्स होते हैं वहां पर क्या क्या वोल्टिज बन रहे हैं और इसमें ल्डियो सप्लाई क्या बनती है हमने इसमें बहुत कुछ आपको बताया है तो यह उसमें हम कूल research करके बहुत time निकाल के बनाना होता है जैसे अभी देख रहे हैं आप रात के सबानो हो रहे हैं या रात के 9 बज़ रहे हैं तब भी हम यहाँ पे आपके लिए कुछ ना कुछ एक नया बनाते हैं तो time बहुत हो जाता है सुबा से आकर बैटे होते हैं 10 बज़े से classes होती है 7 बज़े 8 बज़े से तयार होना होता है रात रात हो जाती है बहुत मैनत करके एक वीडियो बनता है तो friends होता क्या है हमारे पास अभी फिलहाल जो student sets लेके आते हैं उन set पर हम आपको live repair करके बताते हैं class के अंदर class में जितनी भी वीडियो हमारे होते हैं live repair होते हैं ये वीडियो भी हमने जो है student को already set पे भी हमने बताया है कि इसमें क्या-क्या fault है कैसा हमको check करना है और यहाँ पे वीडियो में आपको सारी चीज़ बताने का मकसद यह है कि 5G handset पे अभी तक इस तरह का वीडियो आपको YouTube की पूरी history में आपको नहीं मिलने वाला है एक बर आप इस वीडियो को without skip करके देखिए बहुत कुछ आपको इसमें मिलने वाला है क्योंकि एक नया पावर है PMR 735A किस चीज के लिए क्या supply बना रहा है कितने बख है उसमें कितने एल्डियो है यह इस वीडियो में मैं रिवेल करने वाला हूँ अभी तक आपको YouTube पे नहीं मिलेगा अगर आप ढूनेंगे तो इस model का तो आपको Note 11 Pro का 5G का तो डागरम नहीं मिलने वाला है लेकिन हमारे पास जब आप class में आते हैं तो इसको कैसे check करना है कहां कहां check करना है कैसे हमको इसका data sheet बनाना है कैसे निकालना है सब कुछ हम बताते हैं गोले जो है कैसे counting करनी है GR कब आता है OL कब लिखा होता है voltage कब आता है इसमें क्या signal आ रहा है आप देखेंगे तो बहुत सारे market में ऐसे चल रहा है diagram वगरा कुछ नहीं होता है तो मैं उन सारे बंदों को कह दूँगा कि अगर ये 48 बॉल की ऐसी है कुन से बॉल पे क्या supply आ रही है बिल्कुल नहीं बता पाएंगे क्योंकि मार्केट में आज कल चल रहा है कि diagram वगरा से कुछ नहीं होता है 50-60 pin का display का connector आ जाता है Samsung के model में तो 50-60 pin पे कौन सी supply किदर आ रही है आप भी नहीं बता सकते है क्योंकि उसमें RFE fee भी supply आती है जिससे network का issue आ जाता है या फिर अगर आप देखेंगे बहुत साई supply नीचे जाती है wringer के लिए, mic के लिए अगर उसमें आपको headphone नीचे होगा तो headphone के लिए supply नीचे जाती है तो वो 50-80 pin के connector में display का section भी होता है light का section भी होता है USB का section होता है type C का USB type C के सारे 24 के 24 pinे जो होते हैं हमारे UC में supply आती है तो आप कैसे उसको ढूण पाएंगे अगर आपको knowledge नहीं है diagram अगर आप follow नहीं करेंगे तो friends बिल्कुल नहीं बनने वाला है हाँ कुछ ऐसे models आते हैं regular farts होते हैं regular voltages होते हैं power के पास, MMC के पास CPU के पास या DC to DC के पास या OVP के पास कुछ ऐसे voltages होते हैं जो बहुत सारे technicians को पता होते हैं जो हमारा ideal point पे 1.8 होता है जिसको हम VCC, Q बोलते हैं या MMC के पास VCC, VCC, Q, RAM के लिए 1.2 या 0.6 यह जो regular voltages हैं हमारे power की के voltage, VPH voltage, VBAT voltage यह तो आप बना लेते हैं तो यहां पे फिरेंट आपको diagram का इस्तेमाल करना होता है diagram के थुरू आपको repair करना होते है क्योंकि coil हैं तो एक जैसी रहेंगी और power इसी हमेशा जैसी लगी होती है, बोड में, हर बोड में आपको घुमा घुमा के वह डालेंगे एक जैसा तो वह डालेंगे नहीं कभी nose cut point जो है उसका घुमता रहेगा उसके साथी साथ supply भी घुमता रहेंगी coil भी घुमता रहेंगे तो ऐसा नहीं है कि एक में जैसा लगा दिये वैसा ही दूसरे answer में लगाएंगे यह वीडियो हो सकता है थोड़ा सा लेंदी होगा मैं इसको बिल्कुल fast forward करें पूरा steps बता रहा हूँ आपको knowledgeable वीडियो है अभी तक हम short video भी डालते हैं हमारे shorts में जाके देखें बहुत सारे shorts हैं यह video वही वाले हमारे technician भाई देखें जिसको कुछ सीखना है जिसको कुछ सीखना है वो वाले भाई हमारे यह video देखें जिसको shortcut solution चाहिए वो अभी इस video को skip कर दें किसी और का video आप देख लिजे यह video हमारा बनाने का मकसद यह है कि असमें full A to Z solution आपको मिलें क्योंकि हम जो video बनाते हैं इसका मकसद एक ही होता है कि हमारे जो viewers है, subscribers है, जो followers है उनको कुछ नखुछ नया मिलते रहें क्योंकि बहुत सारे लोग हाइट कर देते हैं student को class में बुला कर ही बताना चाहते हैं तो हमारे यह आप ऐसा नहीं हम solution भी देते रहते हैं बहुत सारे solutions देते सबसे ज्यादा आप देखें, facebook पे, whatsapp status पे हमारे student का काम जो होता है हम उनी का काम आपको दिखाने की कोशिश करते हैं तो चलिए, friends, इसमें हम cool testing करेंगे hot testing करेंगे वीडियो पुरा end तक देखिए बिलकुल skip मत करिए आपको इस वीडियो में sure बहुत कुछ सीकने मिलने वाला है और जरा साभी सीके कुछ आपने इस वीडियो में जरू नीचे कमेंट करके बताना कि हमारा वीडियो कैसा लगा तो चलिए, शुरू करते हैं हम आज का वीडियो तो friends, सबसे पहले मैं आपको यहां पर charger लगा के बता देता हूँ कि charging के जो port में क्या यहां पर switching यह ले रहा है तो यहां पर मैं आपको charger लगा दिया हूँ जैसे कि आप देख सकते हैं यहां पर 0.6 इस तरह से यहां पर मेरी MPR यहां पर ले रहा है, consume कर रहा है बट यहां पर friends, यहां पर कोई लोगों बगारा नहीं है जैसे आप देख सकते हैं आपको लगेगा कि हो सकता है कि light का कोई प्रॉब्लम है क्या ग्राफिक का तो इसमें ऐसा कुछ नहीं है, जैसे फिर से मैं यहां पर लगा के यह 5G handset है, तो इस side में, right side में अगर आप देखेंगे तो इसमें सिर्फ प्लस VBAT और GROUND की supply है और इसमें clock data की supply होती है हमारी इस side में यहां पर होती है तो यहां पर मैं आपको यह वाली battery भी यहां पर connect करके बता रहा हूँ अब हम यहां पर DC से connect करेंगे, यहां पर देख सकते हैं आप और मैं power की प्रेस करके बताता हूँ कितना यहां पर consume कर रहा है देखे, जैसे मैंने यहां पर connect कर दिया है power cable कोई एंपियर नहीं ले रहा है कोई शॉटिंग वगरा शो नहीं कर रहा है और मैं power की जैसे ही प्रेस कर रहा हूँ यह देख सकते हैं फाई इस तरह से 0.05 इस तरह से कुछ मिली एंपियर consume कर रहा है 0.03 इस तरह से उसके बाद जैसे मैं power की छोड़ूँगा यह 00 हो जाएगा मतलब शॉटिंग तो नहीं है फुल शॉट नहीं है कोई लिकेज भी नहीं है अब हम इसमें सबसे पहले करेंगे cool testing उसके बाद हम करेंगे hot testing तो cool testing में सबसे पहले देखेंगे क्या कोई secondary में शॉटिंग है हाला कि latest जो handset आ रहा है उसमें secondary में अगर शॉटिंग होती है तो आपका V-Bite पे यहाँ पे कोई भी MPR कंजूम नहीं करेगा DC में तो यहाँ पे हम इस वीडियो में सबसे पहले करेंगे cool testing तो cool testing के बाद फिर हम hot testing करेंगे जहाँ पे सारे voltage check करेंगे जो भी lower endo, higher endo, हमारे modern की supply चार और चार, 8 coil यहाँ पे लगके है तो आज मैं सारे 8 coil कौन से कौन से सारी चीज़ बताने वाला हूँ और इसके नीचे अगर आप देखोगे तो एक और नया power यहाँ पे लगके है secondary power जिसमें PMR 735A तो इसमें कितने बख है कितने LDO है यह भी सारी चीज़ इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ तो वीडियो पूरा end तक देखिए तो सबसे पहले हम cool testing करेंगे उसके बाद hot testing करेंगे और फिर कोशिश करते हैं इसको बनाने के ऐसा नहीं है कि बन जाएगा क्या problem है हमको इसको समझना है समझ के अगर बनाएंगे तो 100% बनेगा अगर knowledge नहीं है तो आप एक का काम एक कर देंगे CP उठा देंगे UFS उठा देंगे फिर आपका काम होने वाला है नहीं और board में भी एक बार eye scan करेंगे सबसे पहले क्या किसी technician भाई ने इसमें काम किया है क्योंकि पत्रे सारे निकले हुए है तो इसमें अल्रडी काम किया हुआ है तो इसको भी हम देखेंगे तो वीडियो पराइंट तक देखिए मैं बार बार बता रहो क्यों skip करेंगे कुछ समझ में आने वाला है नहीं तो चलिए हम आगे बढ़ते हैं इसके और सबसे पहले cool testing करते हैं तो friends सबसे पहले हम board को यहां से बाहर निकल लेंगे और इसमें से बाहर निकालके हम पूरा cool testing करेंगे और उसके बाद hot testing करेंगे देखते हैं क्या कुछ fault तक हम पहुंच पाते हैं क्या क्योंके latest handset है तो सबसे पहले हमारा जो step होता है battery connector को check करना इसमें दो battery है जैसे कि आप देख सकते हैं तो इसमें जो charging AC लगके है इस side में यहां पे लगके है जिसको हमने खोला भी नहीं है देख सकते हैं यहां पे और इसमें दो IC यहां पे हैं एक saw chip की AC यहां पे जो के supporting charging AC यहां से कुछ component removed है देख सकते हैं यह हो सकता है shield पत्रह निकालने पर remove होगे और इस side में भी एक आपको वही saw chip अला IC दिखेगा यह देख सकते हैं यहां पर पहले हमारा जो step होता है battery connector को check करना यहां पे हम red probe कर लेंगे ground और हम black से check करेंगे तो इस side हमारा ground pin है और अगर इस side देखेंगे तो VBAT में हमारा 400 के आसपास value मिल रहा है 400 के आसपास यह दोनो pin एक ही है यहां पे देखेंगे और अगर हम इसको प्रो पलटा के check करेंगे red VBAT और black ground पे रखके देखेंगे oil आ रहा है मतलब कोई GR नहीं मिल रहा है यहां पे देख सकते हैं forward में रिवास में हमको value मिल रहा और इस side में देखेंगे यह तो हमारे oil pins है इसमें कोई supply होता भी नहीं है आपका यह dummy pins है main हमारा ground और VBAT तो यहां पे तो हमको कोई shorting नहीं मिली एक बार इस side भी check कर लेते हैं देख सकते हैं VBAT पे 5500 के असपर GR मिल रहा है और ground pin हमारी यहां पे connected है अगर हम probe पलठा के देखेंगे यहां भी oil है देख सकते हैं और इसमें हमारा clock data की supply आती है तो यह तो nc pin है यह हमारा clock और यह नीचे का इसका data की pin और यह भी हमारी nc pin तो मतलब यह भी supply यहां पे आ रहा है मतलब shorting तो कुछ नहीं है अब हमारा काम होता है सबसे पहले जहां से यहां पे पत्रा उत्रा हुआ है तो सबसे पहले हम इस section में देखेंगे क्योंकि dc to dc को देख सकते थे बढ़ यहां पे इसका shield लगा हुआ है bqic इसमें होती है यह पत्रा यहां पे लगा हुआ है तो अगर हमको vps supply अगर से check करनी है तो हमको पता है power के पास हम जो यह capacitors लगे होते हैं आपके आस पास में यहां पे आपको चार voltage मिल जाता है तो हम वैसे भी check कर सकते हैं और इस तरह से भी check कर सकते हैं तो हम cool testing करेंगे सबसे पहले cool testing करकी ही check करेंगे power के पास पूरा सा PCB हम चेक करेंगे कहीं पे shorting तो नहीं मिल रहा है हमको तो red probe कर देंगे ground सबसे पहले PM6375 के पास ही check करेंगे उसके बाद देखते हैं यहां पे भी बज़ रहा है ground लेकिन other side देखेंगे तो यहां पे 600 gas पर GRR आ रहा है यहां पे 360 और यह तो ground यहां पे 59 यह तो ground one side आपका ground रहेगा क्योंकि यह parallel connection में लगे होते हैं जितने भी capacitors होते हैं parallel connection में होते हैं तो इसमें आपको कोई दिकत वाली बात नहीं है तो one side ground ही मिलेगा आपको second side value मिलनी चाहिए GR मिलनी चाहिए ठीक है अब friends यहां पे VPH का जो cap है यहां देख सकते हैं यहां पे कोई हमको shorting नहीं है इस cap पे भी आप check कर सकते हैं one side तीन तो start same value आ रहा है देख सकते हैं यहां पे भी मतलब यह हमारा VPH का capacitor हो गया यह भी VPH capacitor जितने coil रहेंगे आपको उतने VPH मिलेंगे power AC के पास क्यूंकि सब को input supply चाहिए power AC के section में तो यहां पे VPH line तो हमारा clear है अब हम check करेंगे यहां से step by step सारे buck coils पे check करेंगे किसी में भी हमको यहां पे shorting नहीं मिलनी चाहिए red probe ground ही रखना है आपको step 1 से check करेंगे एक number coil पे देखेंगे 400 के असपास GR मिल रहा है चूंकि input में GR मिल रहा है तभी side में मिल रहा है यहां पे 400 के असपास GR मिल रहा है इस side में यहां पे 390 एक और चीज होती है friends यह जो coils होते है सारे one side तो power के साथ connect होते है और other side जो है हमारे आगे के sections के लिए जाता है तो यहां पे GR तो मिल रहा है हलाकि हम इसको एक और method से भी check करेंगे बाद में तो यहां भी 360 मिल रहा है उसके बाद नीचे वाले coil पे देख सकते हैं यहां पे 360, 300C का असपास next इस coil पे check करेंगे यहां पे 280 का असपास next इस coil पे यहां पे 280, उसके बाद यहां पे इस coil पे, यहां पे 300C का असपास इस coil पे देखेंगे तो friends यहां पे हमने auto के auto coil को check कर लिया, कहीं पे भी beep नहीं आ रहा है, shorting नहीं मिल रही है, कहीं पे भी IC तो हमारा सहीं लगा है, VPH भी यहां पे, जो GR मिलनी चाहिए VPH की मिल रही है अब friends एक बार यह सारे जितने भी capacitors लगे हुए इसको फड़ा फड़ा आपको check कर लेना है, कहीं पे shorting तो नहीं है तो क्यूंकि यह जो लगे होते हैं सारे अब यह इस तरह का नया capacitor मिलेगा यह बोस साइड एक जैसे रहे यहाँ पे तो कोई shorting नहीं है अब यह तो हो गया हमारा network section तो इसमें जो HDR ऐसी लगके यहाँ पे देख सकते हैं एक बार बता देता हूं मैं आपको 735 का HDR लगके है यहाँ पे आपको 2GPA और 4GPA के लिए हो सकता है इनो ने पीचे दे दिया हो कहीं पे इस पत्रे उत्रे के नीचे यहाँ पे देते हैं यह लोग 4GPA बारा यह पीटी पावर के साथ तो नेक्स्ट चलिए यहाँ पे तो दिख रही है हमको जो के हमारी graphic IC जो के SM3010B है और इसमें आपको जैसे पता ही होगा तीन इसमें यहाँ पे कॉयल लगे होते हैं जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पे और यहाँ पे जो लग्के फ्रेंट्स यह एक ऐसी नहीं ICA PMR735A 005 वर्जन की यह जो ICA फ्रेंट्स यह secondary power ऐसी है main power हमारा 6375 6375 है और secondary power है 735A यह जो ICA इसमें से 3 buck और 7 ellio बनते हैं इसमें से तो अगर हम देखेंगे तो 1 और 2 और 3 यह 3 coil buck coils इसके पास देखने मिलेंगे आपको कहीं पे भी यह दिखेगी और यह graphic IC के लिए VPH coil होते हैं यह और एक ground के लिए negative supply के लिए switching के लिए coil लगा होता है तो यह 3 तो IC के लिए हो गई है ग्राफिक के लिए लेकिन 1, 2, 3 यह 3 bug जो है इसके लिए होते हैं तो इसमें जो बनते है friends इसमें एक बनता है lower ellio एक VDD MX की supply होती है एक VDD MX और VDD CX एक core के लिए होती है और एक memory के लिए supply होती है और एक lower ellio इसी से बनता है जैसे आप जानते हैं कि 2 power जिसमें होते हैं उसमें lower ellio धोनों power IC हों से बनाया जाता है जिसमें आपने देखा होगा single power हो तो higher ellio lower ellio single power से बनता है जिसमें 2 power IC होते हैं तो दोनों से lower ellio बनाया है तो सबसे पहले इसमें शॉटिंग तो कुछ नहीं मिली और एक बार इस साइड भी हम चेक कर लेते हैं पास सीप्यों के साइड में और कॉलकम का सीप्यों इसमें लगके है 6375 का और इसमें UFS जो लगके हैं सैमसंग का लगके है तो चलिए यहाँ पर भी शॉटिंग चक्कल लेते हैं एक बार यहाँ पर रिंगर ऐसी है इसका और यह इसके मोसफेट्स होते हैं जो बीच में लगे होते हैं जहाँ पर आपको सप्लाई USB की वीबस सप्लाई इन होती है तो फ्रेंड्स यहाँ पे तो कोई शॉटिंग इदर भी नहीं मिल रही है और जैसा देख सकते हैं यहाँ पर पुरा शेड़ कटा हुआ है बहुत बरी तरीखे से लेक सकते हैं यहाँ पर कॉंपोनेंट भी मिसिंग है और हो सकता है किसी निस यहाँ पर काम भी क्या होगा पेस्ट थोड़ा बुत लग रहा है पता नहीं किया है कि नहीं किया है बड़ पत्रा तो कटा हुआ है क्योंकि चिक करने के लिए भी निकाले होंगे अब फ्रेंट्स हम यहां पर आगे और सबसे पहले मैं आपको बता दूँ इस पावर इसी में अगर आप देखोगे तो चा मॉडम का सप्ले होता है APC0 की सप्लाई बनती है APC1 की सप्लाई बनती है और इसमें मेमरी की सप्लाई बनती है तो यह आठ कोईल होते हैंजो कि हमारी PM635 है जैसे कि आप जानते है लोरे इल्डियो में आपको 1.3 वल्तेज मिलता है और जो हमारी GFX सप्लाई होती है वहां पर 0.8 हमको मिलता है और जो हमारा हायर एल्डी होता है वहाँ पर 1.9 से 2 वल्ट हमको वहाँ पर देखने को मिल जाता है इसके लावा मॉडम में कॉलकम में मॉडम की सप्लाई कब आती है आठ बक्वाइल यहां पे दोस्तों इसको डीपली अगर सीखना है आपको हम कैसे चेक करते हैं कैसे बता देते हैं बगर डाइगराम के भी यह हम इस्टूडेंट को क्लास में सिखाते हैं यह एक रीजन है कि हमारे पास से इस्टूडेंट सीखने के बाद जाकर बहुत अच् यह बाद एक साल तक भी आप कभी भी दुबारा आकर के पुरा बैच अटेंड कर सकते हैं फिर से आप बैच में बैट सकते हैं सीख सकते हैं यह आपका हक है यह आपका हक है आप आ सकते हैं आपका इंस्टूड है फोन फीक्स हैदराबाद जो है हमारे सारे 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 हमारी टीम है और हम एक टीम बन कर काम कर रहे हैं और बहुत आगे जाएंगे अगर सब मिलकर इसे ही काम करेंगे नेक्स्ट फ्रिंट्स जैसे मैंने जो हमारा सेकेंडरी पावर हमें इसमें बताया था पी एम आर सेवन त्री फाइवे इसको मैं भी स्केमेटिक से भी बताऊंगा जिसमें आपको तीन बग कोईल होते हैं जो के हमारा एक VDD-CX और VDD-MX जिसमें आपको PLL सप्लाई बनती है फेस लुक लॉप की सप्लाई बनती है इसके अलावा VDD 1.2 जो के लोर एंडियो बनता है उसके अलावा हम यहां पर हाट टेस्टिंग करेंगे क्योंके कूल टेस्टिंग में तो कोई वल्टेजस हमको यहां पर कूल टेस्टिंग में कोई शॉटिंग हमको यहां पर नहीं मिली इस पावर के पास अब हम इस पावर के पास भी हम कुल टेस्टिंग कर लेते हैं क्योंकि PMR के पास भी चेक कर लेंगे यहाँ पे कोई शॉटिंग तो नहीं है क्योंकि मेन पावर में तो हमको कोई शॉटिंग मिली नहीं तो सबसे पहले एक रैट प्रोग ग्राउंड कर देंगे फटाफट ब्लैक से चेक करेंगे जैसे यहाँ पे देख सकते हैं 370 के असपास वैल्यू आ रही है यहाँ पे 110 तो यहाँ पे बीप आ रहा है यहाँ पे देखेंगे 110 यहाँ पे 110 अभी यहाँ पे इस हमारे कोईल है यहाँ पे जैसे देख सकते हैं 405 आपको जीर मिल रहा है इस साड़ बी चेक करना होता है आपको के जीर आ रहा है कैby नहीं आ रहा है यहाँ पर देखेंगे वो 480 का सबस GR आ रहा है थोड़ा सा डिफरेंस है बट यहाँ पर देखेंगे एक और कॉयल 309 का सबस GR आ रहा है तो यह IC से होकर ही निकल रहा है तो एक बार इस साइड भी हम भी चेकल लेते हैं कि वो ही GR हमको यहाँ पर मिल रहा है कि नहीं मिल रहा है इस कॉयल को यहाँ से भी इस साइड से भी चेकल लेंगे दोनों साइड से आपको चेक करना है अगर नालेज आपके पर प्रॉपर है तो देख सकते हैं कॉयल के आउटपुट इनपर आउटपुट दोनों में आपको GR मिल रहा है फ्रेंड्स एक और चीज़ है यहाँ पर कहीं पर भी आपको शॉटिंग नहीं मिलेगी यह देख सकते हैं नहीं मिल रही है जैसे आप देख सकते हैं यहाँ पर भी और इस तरह के जो हैंड से होते हैं आप हमारे इंश्यूट में साथ में ला सकते हैं दस से बारा पंदरा हैंड सट लाइए खुद रिपेर करिए टीचर का काम तो देखते ही हो और खुद करके भी जाईए क्योंकि वहाँ सारे एंश्यूट में क्या चल रहा है इस टीचर ही काम करके दिखाते हैं और स्टूडेंट यहाँ पर कोई काम नहीं कर रहे है Braun बनाके ले जा रहे हैं फिर दुकान में जा करके वो परिशाने हो रहे हैं पिर दुकान में तो टीचर उनको मिलने वाले है यह यह नहीं तो यहाँ पे कोई श्यौटिंग नहीं है मतलब हमने यहाँ पे सारा कुछ देख लिया यहां भी कोई शॉर्टिंग नहीं है, यहां भी कोई शॉर्टिंग नहीं है CP के पास भी कोई शॉर्टिंग नहीं है अब friends हम इसमें Charger लगाएंगे और Charger लगाकर यहां पे सारे Bucks अपलाया, इस Main Power PM6375 के सारे Bucks अपलाया चेक करेंगे, जिसमें कौन से कौन से बनेंगे मैं आपको बताऊंगा उसके बाद यहां पे PMR735A है इसके पास भी हम सारे Voltages चेक करेंगे तो Voltages चेक करने के लिए Mobile में हम मैं इसके Body में इसका PCP फिट कर लेता हूँ, उसके बाद यहां पे हम Display लगा लेंगे उसके बाद Charging का जो नीचे का Support का पता होता है यह भी लगा लेंगे इसमें और अब Charger लगा कर सबसे पहले यहां पर Buck Voltages चेक करेंगे उसके लिए Multimeter को DC20 में रख देंगे सबसे पहले Charger मैं ने In कर दिया यहां पर और यहां पे मैं चेक करूँगा अभी सारे Buck Voltages कौन से कौन से बन रहा है का नहीं बन रहा है तो Black Probe आपको करना है Ground और Red Probe से चेक करेंगे तो सबसे पहले यहां पर आप देख सकते हैं यहां पर एक Coil आपको दिख रहा है यह होता है हमारा Lower LDO का Coil जहां पर आपको 1.2 के असपास 1.3 यह चाहिए देख सकते हैं वेल्टेज तो मिल रहा है बडट यहां पर थोड़ा सा Fluxuate हो रहा है जैसा कि आखर जा रहा है कि देख सकते हैं उसके बाद Next Second Coil यहां पर देखेंगे यहां पर आप देख सकते हैं यहां पर भी कौई voltage यहाँ पे कोई voltage नहीं बन रहा है तो यह हो सकता है हमारा modem का coil हो उसके बाद next देखेंगे जो के हमारा है higher audio जो के 2.0 voltage मतलब 1.9 से 2.0 के असपास यहाँ पे higher audio बनता है तो यह भी fluctuate हो रहा है जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पे stable होने चाहिए next उसके बाद एक और coil है हमारे पास यहाँ पे देख सकते हैं 0.9 जो के VDD GFX के लिए ग्राफिक्स के लिए है यह भी यहाँ पे आपको fluctuate हो रहा है उसके बाद यहाँ पे एक और coil है यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे कोई voltages नहीं बन रहा है और यह जो coil है हमारा APC0 का coil है तो यहाँ पे कोई voltages नहीं बन रहे हैं उसके बाद APC0 में कोई voltages नहीं बन रहे हैं उसके बाद यहाँ पे आप देखेंगे यह दो coil जो है यह आपस में connected है जो के APC1 की supply है हमारी तो इसको भी चक्कल लेते हैं यहाँ पे के face loop lock के लिए भी जा रहे है बहुत सारे section में जाती है तो यहाँ पे आपको 0.9 के आसपास voltages बनने चाहिए तो यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे कोई voltages नहीं बन रहे है memory की supply बननी चाहिए अगर मैं एक बार charger निकार के वापस से लगा लेता हूँ और एक और बार चेक कर लेंगे इसको थोड़ा सा PCP को इस तरह से घुमाते हैं और यहाँ पे चेक करेंगे तो देख सकते हैं यहाँ पे कोई voltages नहीं बन रहा है यहाँ पे देख सकते हैं अभी कुछ voltages आके जा रहा है 0.48 इस तरह से मतलब फ्लक्चेड हो रहा है कुछ voltage तो आ रहा है यहाँ पे एक बाई साइट से भी चिकल लेता हूं अच्छे से अभी देख सकते हैं आप कोई voltage नहीं आ रहा है यहाँ पे तो यहाँ पे हमको एक memory का सप्लाई यहाँ पे बाखी यहाँ पे APC 1 और APC 0 का तो बाद में ही बनेगा lower audio और higher audio में हमने देखा और lower audio और higher audio में हमने देखा यह fluctuate हो रहे हैं अब हमारे पास एक और power है यहाँ पर देख सकते हैं PMR के नाम से जैसा यहाँ पे मैं थोड़ा सब PMR 735 है जिसमें आपको 3 bug coil यहाँ पे लगके हैं जैसा कि हमने भी cool testing में देखा 1 coil, 2 और 3 3 coil में जो सबसे उपर वाला coil हमारा यह है lower audio का coil जहाँ पे वह 1.3 का voltage बनने चाहिए उसके बाद यहाँ पे 2 coil है एक है आपका VDD MX के लिए और एक है VDD CX मतलब core और graphic के लिए यहाँ पे अगर हम चेक करेंगे 0.8 voltage मिलने चाहिए यहाँ पे चेक करेंगे 1.3 के असपाद voltage मिलना चाहिए चलिए इसको भी हम जैसे charger हमारा लगा हुआ है एक बार यहाँ पे चेक कर लेंगे क्या चार वल्ट हमारा VPH अभी भी आ रहा है के नहीं आ रहा है तो यह देख सकते हैं graphic के लिए तो VPH हमारा रहा है मतलब हमारा board में अब यहाँ पे हम चेक करेंगे इन दोनों coilों में तो यहाँ पे हमको 0.8 का voltage मिलना चाहिए तो देख सकते हैं यहाँ पे 0.8 voltage तो आ रहा है लेकिन वही fluctuate हो रहा है fluctuate का मसला यहाँ पर है अब एक और यहाँ पे इस coil के इस side में हम चेक कर लेंगे तो यहाँ पे भी देख सकते हैं यहाँ भी fluctuate हो रहा है मतलब coil के दोनों side आपको देखना है कि voltage आ रहा है कि नहीं आ रहा है सिर्फ एक side देखकर decide नहीं करना है उसके बाद इन coil पे हम थोड़ा सा घुमा करके भी check लेंगे कि यहाँ पे voltages हमारे बन रहे हैं एक side तो बन रहे हैं तो other side भी check करेंगे input और output में तो यहाँ पे भी okay है और इस coil पे भी check करेंगे यहाँ पे भी हमारा voltage आकर जा रहा है अब एक और coil हमारे पास यहाँ पर है जैसे कि आप देख सकते हैं ECIC के पास किनके तीन इसमें bug बनते हैं जैसे मैंने आपको बताया तीन bug coil यहाँ पे है वही आईसी है 735A तो एक हमारा होता है यहाँ पर VDD-CX जो के core के लिए होती है VDD core जो के CP में supply जाती है और VDD-MX यह भी CP में जाती है CP की memory के लिए और face look lock के लिए PLL के लिए भी और एक जो तीसरी supply आप देख रहे हैं यह होता है हमारा lower endo जो के इस IC से निकल करके IC में जाता है और यहाँ से आपके 7 LDO यहाँ से बनते हैं तो चलिए यहाँ पर हम चेकल लेते हैं इस coil के पास के voltages हमारे बन रहे हैं के नहीं बन रहे हैं तो इस coil के पास हम चेकल लेंगे charger लगा हुआ है हमारा और अभी भी 4V यहाँ पर देख सकते हैं VPH का तो आ रहा है तो यहाँ पर एक coil के पास चेकल लेंगे तो यहाँ पर देख सकते हैं इस साइड में भी यह voltage भी आपका जो के lower LDO है यह यहाँ पर बन रहा है बट यहाँ पर fluctuate हो रहा है यहाँ पर कोई voltages नहीं बन रहे है जैसे कि आप देख सकते हैं एक और बार में वापस से बनाना चाहूंगा इस साइड में तो हमारा voltage आ रहा है coil जो है इस IC के input से है तो यहाँ से तो IC का यह output है और वापस यह coil से बन करके IC में जानी चाहिए बट यहाँ पर एक साइड में तो हमारा voltage मिल रहा है 1.2 के आशपस आकर जा रहा है जैसे आप देख सकते हैं लेकिन दूसरा साइड अगर आप देखोगे तो यहाँ पर कोई voltages नहीं बन रहे है मतलब friends cool testing में जो GR हमको मिल रहा है यहाँ पर अगर हम देखेंगे इस वाले कोई के पास तो दोनों साइड तो जियार आ रहा है लेकिन कोई को भी चेक कर लेंगे कि आपस में यह बीप कर रहा है कर नहीं कर रहा है तो multimeter को रखेंगे buzzer mode में वापस से मैं cool testing में जियार चेक करके बताना चाहूंगा आपको तो one side अगर हम देखेंगे इस side में यहाँ पर 400 के आसपास GR आ रहा है हमारा और अगर दूसरे side भी अगर हम देखेंगे तो यहाँ पर भी हमको 400 के आसपास GR मिल रहा है देख सकते हैं अब जब हम इसको चेक करेंगे जैसे हम normal coils को चेक करते हैं तो उसमें आपको भी पानी चाहिए जैसा हमें यहाँ पर coil चेक करके आपको बताता हूं जैसे यहाँ पर अगर आप देखोगे तो इस side से भी पा रही है जैसे इसी तरीखे से इस coil में भी हमको भी पानी चाहिए क्योंकि ये तीनों कोईल में हमको बीप आनी चाहिए अगर हम जब चेक करेंगे कूल टेस्टिंग में तो जैसे देख सकते हैं यहां पर बीप आ रही है वैसे हम इसमें भी चेकल लेते हैं तो इसमें भी बीप आ रहा है और इसमें भी चेकल लेते हैं एक बार तो यहां पर नहीं मुल रहा है तो यहां पर रह भी को कोई सेय साल पर आतरो सी माआं आ रही है तो सप्ला इस की का नहीं मिल रही है कि वेल्टी सप्लाई जो है आपकी लोई यहां से से कंडरी पावर से मिसिंग है इस डाटा हम एक बार डाइग्राम में भी देख लेते हैं तो यहां पर आप जैसा देख सकते हैं यहां पर मैंने इसका डाइग्राम बनाया है तो यह देख सकते हैं यह PMR 735A का आपका डाटाशीट है जो के हमने यहां पर बनाया है यह पूरी हमारी टीम की मेनत है फोन्सी खेदराबाद की जो के सब मिलकर यहां पर काम करते हैं आपको कुछ ना कुछ सलूशन देने ही कुशिश करते हैं तो एक नमबर जो इसका यहां को यहां पर 7 नमबर और 8 नमबर और 48, 47, 45, 43 और 19 नमबर में टोटल इसमें 3 और 4 साथ गोलों में आपको यहां पर वी पे अचीन होने चाहिए बाखी यह ब्लैक पिन जो है गिरॉंड पिन है इसके अलावा इस IC को रिसेट करवाने के लिए CPU, SPMI, Clock और डाटा की दोनों सप SPMI, System Power Management Interface के थ्रो इसको रिसेट कराया जाता है उसके अलावा इस IC को इडेंटिफिकेशन के लिए IO वल्टेज होने होते हैं VIO जो के यहां पर आप देख सकते हैं 1.8 का वल्टेज IC में 44 नमबर में आ रहा है इसके अलावा इस IC में Fault N का सप्लाई होना बहुत जरूरी है जो के में पावर के 107 नमबर गोले से आता है जो में पावर हमारा इसमें लगके 6,3,7,5 इस पावर के 107 नमबर गोले से 1.8 का Fault N का सप्लाई यहां पर आने चाहिए तब जाकर के आपका IC work करेगा इसमें और भी सप्लाई है जैसे के VREC 7 V voltage regulated जो के हमारी सप्लाई होती है S7 जो के स्विचिंग सप्लाई है हमारी जहां पर हाईर करेंट बनता है हाईर लो वल्टेज के साथ हाई एंपियर बनता है दो वल्ट की सप्लाई यहां पर आपको 10 नमबर पे मिलती है इसके अलावा पावर IC से एक और सप्लाई यहां पर 0.9 की VREC S5 A के नाम से 0.9 की भी सप्लाई यहां पर इस IC को दो नमबर पिन पर दिये जाती है जैसा है आप देख सकते हैं यहां पर तीन बग कोईल यहां पर लगके है अगर आप S1 की बात करें तो VDD MX और PLL दोना सप्लाई VDD मेमरी जो के CPU की मेमरी के लिए वल्टेज होते हैं अगर CPU को यह वल्टेज नह काम नहीं करेंगी इसके अलावा VS2 की सप्लाई अगर आप बगपाईल के S2 स्विचिंग सप्लाई 2 की बात करें तो VDD CX की सप्लाई है जो के हमारी 0.8 की बननी चाहिए यह दो सप्लाई तो यहां पर बन रही थी मगर यहां पर आप VBLS3 में अगर देखेंगे आप जिसको हम VS2 की सप्लाई भी बोलते हैं बहुत सारे आपके Mediatek के हैंडसीट में बट यहां पर यहnocений को Tor 29 contributes सेड़् है तो यहां पर हम लोगर एल्ल्ड इर्ल्ड की सप्लाई बोलेंगे आपको low ampere की supply बनती है जो के voltage regulated supply होती है VREG की supply होती है वहाँ पे आपको switching supply नहीं मिलेगी वहाँ पे आपको normal supply मिलेगी जिसमें low ampere होता है तो वो उसमें से आपको 7 आपके LDO supply बनते हैं यहाँ से इस IC से जो कि network section के लिए जाते हैं हमने सारा इसको research करके चेक करके आपको बता रहे है जब आपके पास यह PMR 735A आएगा तो यह data sheet ले करके आप बहुत अच्छा काम कर सकते हैं तो हमारे पास यहाँ पे इस S3 की जो supply है हमारी एक side तो IC के साथ connected है बट दूसरा side जो है वो IC के साथ connected है बट coil में से बीप नहीं आ रही है दोना side IC के साथ connected तो है बट यहाँ पे हमको voltage एक side मिल रहा है और दूसरे side नहीं मिल रहा है मतलब IC से auto हो रहा है वापस IC में नहीं जा रहा है तो यहाँ पे हम जो करेंगे अभी इस में इस वाले coil को हम यहाँ से निकालेंगे और एक दूसरा coil हम दालेंगे और दालकर चेक करते हैं और देखते हैं कि क्या हमारे जो voltages है stable हो रहे के नहीं हो रहे और stable हो जाएंगे तो फिर हम set को भी चेक करेंगे कि हमारा set proper work करता है के नहीं करता है एक तो fault हमको यह मिला है हो सकता है किसी ने और भी कहीं पर काम किया हो कुछ भी हो सकता है आपको चेक करना है step by step मैंने यहाँ पर इतना सारा भजाया है आपको checking करने का process cool testing करनी होती है hot testing करनी होती है और यह जो coil है friends यह इस IC का lower radio का coil है यहाँ पर 1.3 के आसपास supply बननी चाहिए और दोनों साइड हमको यह voltage मिलने चाहिए और यहाँ पर हमको बस यह voltage जो मिला हमको one side मिला है एक बार सबसे पहले कोईल निकाल कर चेक करेंगे उसके बाद किसी और कोईल को यहाँ पर हम डालेंगे तो फ्रेंड्स यहाँ पर इस कोईल को हमने निकाल लिया है जैसे के आप देख सकते हैं तो इसको एक बार चेक भी कर लेंगे निकाले हैं तो क्या यह कोईल सही है क्या क्योंकि तूटा हुआ तो लग नहीं रहा है पूरी तेरे चैसे अच्छा लग रहा है हमको क्वैra ओर उलगे क्या के नहीं पैस में नहीं आ रहा है क्या रही है वहा lagi मैं ब्रटीटर से आपको बौड में भी चिक करके बताना चाहूंगा यहिस कौईलeven के पार इस दोनों सीरों पर यहाँ पे हमको GR मिलेगा क्योंकि यह एक side IC के side connect है और दूसरा side भी IC के side connect होता है बहुत सारे आपको गलत information देंगे कि एक side IC के side connect होगा और दूसरा सीरा CPU में जाएगा इस तरह से काफी सारी गलत information आपको दे देते हैं फिर आप उनके आप चेक करते हो तो यहाँ पे आपको कोई mobile बनने वाला है नहीं तो coil जो है फ्रेंड्स हमारा एक और बार मैं आपको चेक करके बताना चाहूंगा यह देख सकते हैं तो coil यहाँ पे हमारा open हो चुका है तो यहाँ पे अब हम लगाएंगे एक दूसरा coil और उसके बाद हम चेक करेंगे क्या हमारा fault बनता है के नहीं बनता है तो इसको लगाने के लिए फ्रेंड्स हम किसी और किसी और motherboard से हम एक coil निकालेंगे और वहाँ पर लगा कर चेक करेंगे किसी और यहाँ से निगाल लेते हैं इसको हम डॉल के चेक करेंगे करेंगे मडर होती है हम तो इसको हमने के लिए थोड़ा से इससे पकड़ लेता हूँ हम चलिए यह बाद में बादू लग देता हूँ और वापस हमको जिसमें लगाना है जिसमें एक coil वापस से लगा लेते हैं थोड़ा उपर नीचे अच्छे से मिल्ट होने चाहिए तब हम लगाएं इक coil को तब हम नीचे घट रख़ा लेते हैं तब हम लेते हैं तब हम लेते हैं कि कि ऐसे में कुल टेस्टिंग में तो ज्यार आई रहा था फुरा थन्दा होने के बाद एक बार वॉल्टेज़ दिखते हैं कि वॉल्टेज़स में कुछ फरक आता है कि नहीं आता है कि इस पर लगाने के बार कि अगर आए अगर अगर आए अगर अगर आए अगर अगर वापस से पीजिवी पर लगाएंगे और लगा करके फिर से हम चिक कर लेते हैं पर उपेज़स में कुछ दिखनेंस आया एक नहीं आया है करनेक्टर लगा लिया है अब हम यहा पर एक बार वल्टेजिटे कर ले यह रिए जो हमारे वोल्टेज ते इस्टेबल हुए रही और जो के डोनों सब्सक्राइब बोल्टेज आ रहा है कर दो सबस्क्राइब करते हैं क्या बॉल्टेज है यहां पे हमको 1.3 मिलना था वोल्टेज है तो जीकिसकते हैं 1.1 अभी स्टेबल हो चुका है अब हम इस सेट पर भी दिखेंगे क्या हमारा कोई के लिए कि यहाँ पर भी 1.1 के असपथ मोंटे जा रहा है और यह जो हमारे यहाँ पहुत सबसे पहला कोई में बताना चाहूंगा आपको कि 1.2 वर्टेज इस्टेबल है उसके बाद नेक्स्ट वर्टेज 0.8 क्या सब्सक्राइब इसके बाद हमारा बनता है हाई इसके बाद भीडिए अफ्सक्राइब और यहां पर जेक्सक्ते हैं एक ब्रॉटाइब नहीं नहीं यह देख सकते हैं यहां से मैं दिखाना चाहूंगा आपको वीडिदी-CX का जो वोटेज यह भी इस्टेबल है और वीडिदी-MX की सप्राइज पर इस साइट से चेक करेंगे तो यह भी यहां से इस्टेबल है तो चलिए एक बार हम इसको आउन करके चेक करते हैं एक बार म है एक बने करते हैं यहां पे वायबरेट किया है क्टते बर लेखते हैं यहां पर इसका लोगो यहाँ पर आ चुका है charging का जो हमारा हमाना problem था solve हो गया है एक बाद हम on के ओंच करके को टो यहाँ पर रिपरेट करते हैं तो यह प्रडूाइट करते हैं लोगो तो आकर गया है मतबाप चार्जिंग का लोगो आकर गया है एक एक बार पावर की अच्छे से प्रेस करता हूं कि अगर चार्जिंग नहीं होगी तो भी ठीक है वाइब्रेट कर गया है तो लोगों आता है या ओन होता है चेकर लेते हैं पूरी तरीका से अन होना चाहिए देख सकते हैं जैसा यहाँ पर MI का लोगो आ चुका है और यहाँ पर देख सकते हैं आप यह मुबाइल हमारा पूरी तरीके से आन हो चुका है जैसा कि आप देख सकते हैं यह और हमारा जो प्रब्लम था वो सॉल्व हो चुका है जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पर कुछ कि किस्टरमर का डाटा तो नहीं है ठीक है तो यह फोन जो था फिरेंट्स हमारा प्रॉब्लमेटिक अभी जैक्सा के आप देख सकते हैं इसमें जो फाल्टी हमको मिला जो हमारी सेकंडरी आइसी है उसके अंदर अब यहां पर अधियो सप्लाई में हमको प्रॉब्लम मिली जिसके अंदर हमने देखा इस्टेप बेस्टेप तो जैसे के आपको को हैं को सारी पुल टेस्टिंग करने है हौट टेस्टिंग करें रही आइसना की आपको नौलेज होनी चाहिए सब्लाइब टू की सब्लाइब आपको असानी से हो जाता है आपको काम करना जैसे कि आपने देगा फ्रेंट्स नहीं आपको मिलेगा नहीं जहां से पहले पावर में आपको ब्योबी रिटना करता था बढ़ इस तरह का प्रोलों इस तरह का सर्किट नहीं है इसमें पाल टेन का सप्लाई मिलेगा आपको बना रही है और जो वी रेक्टु के लिमिटेड है अगर आप चाहे तो हमारी एक प्रोफेशनल टीम के साथ जूड़ सकते हैं और ये वीडियो जारा भी आपको कुछ भी सीखने मिला तो नीचे कमेंट जरूर करिए और एक चीज यह है कि हमारी मेहनद सब्सक्राइब करने का तरीख आपको पता है सब्सक्राइब करें नीचे अपना प्यारा सा कमेंट जरूर दें थैंक यू वेरी मच